सो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? आशा करते हैं आप सब बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। आज फिर आप सभी के लिए चार टॉप काम लेकर आए हैं जिनको आप रोड के साइड शुरू कर सकते हो। हाँ दोस्तों, हाँ, आज के इस वीडियो में चार ऐसे छोटे-छोटे काम बताएंगे जिनको आप रोड साइड स्टार्ट करके बहुत अच्छी अर्निंग कर सकते हो। अगर आप भी चाहते हो कम पैसे में अपना काम स्टार्ट करना, खुद का व्यापार स्टार्ट करना, तो आज की ये वीडियो आपके लिए है। क्योंकि आज की इस वीडियो में हम जो काम लेकर आए हैं वो बहुत ही कम इन्वेस्ट में आपके शुरू हो जाएंगे और डेली आप 1000 से 1500 रुपये आप आसानी से कमा सकते हो। तो कैसे आपको काम शुरू करना है, कहां से माल खरीदना है, कैसे आपको इन कामों से आप शुरुआत करके बड़े लेवल तक ले जा सकते हो, ये सारी जानकारी आज की इस वीडियो में हम आपको देंगे। क्योंकि दोस्तों हर एक व्यक्ति चाहता है कि हम खु-, खुद का काम स्टार्ट करें, लेकिन स्टार्ट करने के लिए सोच तो लेता है लेकिन स्टार्ट नहीं कर पाता, क्योंकि उन, उसके माइंड में एक के डर पैदा रहता है, मतलब एक डर लगा रहता है कि आखिर हम अपना खुद का काम स्टार्ट करें तो हो सकता है कि हम घाटे में चले जाएं, लॉस हो जाए। तो दोस्तों अगर हमें काम स्टार्ट करना है तो इन सबको साइड में रखकर काम स्टार्ट करना होता है, क्योंकि जब तक हम कोई रिस्क नहीं लेंगे बड़ा नहीं कर पाएंगे। जितने भी बड़े-बड़े व्यापारी हैं, जितने भी बड़े-बड़े बिजनेसमैन हैं, उनके बारे में आप थोड़ा सा भी जान, जानने की कोशिश करिए, वो भी कभी इसी तरह से काम स्टार्ट किए थे। रोड के, अ, एक छोटी-छोटी लेवल से उनने स्टार्ट किया था, आज उनका मैं वर्ल्ड, वो पूरे इंडिया में उनका नाम है। जैसे जियो, रिलायंस और मतलब तमाम ऐसी कंपनियां हैं जो छोटे लेवल से स्टार्ट करके आज बहुत बड़ा मुकाम हासिल किया है। तो ये सब उनने अगर वो सोचते कि हो सकता है हम काम स्टार्ट कर रहे हैं, हमारी क-, जो का पैसा है वो डूब जाएगा, तो ऐसा नहीं हो सकता। जब तक हम रिस्क नहीं लेंगे तब तक हम बड़ा नहीं कर पाएंगे। तो सीधे चलते हैं कि वो कौन-कौन से बिजनेस आइडिया, कौन-कौन से काम हैं जिनको आप स्टार्ट कर सकते हो। तो नंबर एक पे है जो है खाने पीने का काम। हाँ दोस्तों, हाँ, अगर आप खाने पीने से रिलेटेड कोई काम स्टार्ट करते हो तो उसमें सीधे-सीधे आपको 50% का मार्जिन होता है। जैसे कि साइड रोड के किनारे अगर कहीं आपके आसपास हर जगह पे बाजार लगती हैं, हर चौराहे पे, हर नुक्कड़ पे आपने देखा होगा खाने पीने के फूड आइटम के जो स्टॉल, छोटे-छोटे स्टॉल लगे होते हैं, उनसे लोग कितनी अर्निंग कर लेते होंगे, आपने कभी सोचा होगा। आप वहां पे जानकर उसके बारे में जानने की कोशिश करिए, डेली के वो हजार दो हजार से भी ज्यादा अर्न करते हैं, वो भी खर्चा काट के। तो अगर आप खाने पीने से रिलेटेड कोई आइटम का बिजनेस करते हो जो आपके एरिया में मार्केट में नया हो, आप कोई ऐसा प्रोडक्ट लेकर आइए, ऐसा खाने पीने का, अ, रेसिपी लेकर आइए जो अभी तक आपके मार्केट में ना हो, नया, बिल्कुल नया। अगर कोई नया आप आइटम ला, लाते हो, अगर आप पुराने आइटमों से भी शुरुआत करते हो, जैसे चाउमीन, बर्गर, रोल्स, मतलब तमाम ऐसे आइटम। तो इनसे भी आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो, क्योंकि आज के समय पे बूढ़े से लेकर बच्चा तक हर एक एज का बाहर का खाना पसंद करता है। लेडीज से ले हर लेडीज जेंट्स हर एक व्यक्ति बाहर का खाना पसंद करता है। तो जब भी हम दुकानों पे जाते हैं, बाहर के छोटे-छोटे स्टॉलों पे जाते हैं, वहां पे भीड़ लगी होती है, क्योंकि पता है आज की जनरेशन ऐसी है, है कि बाहर का खाना पसंद करते हैं। तो 50% का सीधा सीधा इसमें प्रॉफिट है। दूसरा जो व्यापार है वो है, आ, बेल्ट फर्शों, फर्श का, लेदर के बेल्ट और फर्शों का व्यापार। दोस्तों ये भी एक ऐसा व्यापार है जो कम इन्वेस्ट में ज्यादा पैसे कमा सकते हो। जैसे अगर आपके पास दस हजार रुपये हैं और आपके पास कोई दुकान वगैरह नहीं है, तो आपको कोई किराए पे दुकान लेने की जरूरत नहीं है। जो आपने देखी होगी कि लोहे की स्टैंड, जो स्टैंड बनी होती है लोहे की, वो स्टैंड बनवाने की जरूरत है जो 500 से 1000 रुपये में बन जाएगी। इसके बाद आप देख लोगे कि आपके मार्केट के पास में कहाँ पे ज्यादातर लोग आते जाते रहते हैं। जैसे बड़े-बड़े, जैसे आज के समय पे फोर लाइन, हाईवे रोड, उनके किनारे भी आज के समय पे ये व्यापार चल सकता है। तो जहां आपका मार्केट लगता है उससे थोड़े दूर हटके मार्केट से थोड़े दूर वहां पे आप स्टैंड रखिए अपनी, और जितना भी जैसे बेल्ट, फर्श, चश्मे, ये आप बड़े-बड़े मार्केट से उठा सकते हो। जैसे दिल्ली, कानपुर, ये जैसी जगह है जहां से आप बहुत ही कम पैसे में ये सारी आइटम उठा सकते हो। लेदर, लेदर की बात करें तो ये भी आप कानपुर से लेदर का जितना भी आइटम होता है, जैसे बेल्ट, फर्श, पॉकेट, ये सारी चीजें आप वहां से उठा सकते हो। वहां से वो कम पैसे में मात्र 20 से 30 रुपए में आपका जो लेदर का अच्छी से अच्छी क्वालिटी का मिल जाएगा, और आप यहाँ पे सीधे सीधे 100, 120, 150 रुपए का आप बेचोगे। सीधा सीधा अस्सी, सत्तर से अस्सी परसेंट का प्रॉफिट है इसमें। तो ये भी बहुत अच्छा व्यापार है। तीसरा व्यापार है जो है मसालों का व्यापार। हाँ दोस्तों, हाँ, आप जहां आपका जो मार्केट है उससे थोड़ा दूर अगर आप बढ़िया से जो मसाले का व्यापार है उसके लिए आपको एक दुकान बनवाने की जरूरत है, या फिर आप यूं ही एक छोटी सी टपड़ी डालकर आप उससे शुरुआत कर सकते हो, क्योंकि हर कोई चाहता है कि हमें भीड़ भाड़ से बाहर दुकान मिले। जहां मार्केट से थोड़ी बाहर दुकान होगी वहां पे आपने देखा होगा ज्यादा ग्राहक होंगे, क्योंकि हर एक व्यक्ति चाहता है कि हमें मार्केट से दूर कोई दुकान मिल जाए और सारे जो भी हमें चाहिए वो मिल जाए। क्योंकि भीड़ भड़क्का में गाड़ी धरने की जो भी बाइक जो जो भी सुविधा ले होते हैं लोग, वो रखने की आप सुविधा होती है, वहां पे जगह नहीं होती रखने के लिए। तो अगर आप एक एकांत में अपनी दुकान रखोगे तो वहां से आप बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हो। मसाले का व्यापार भी बहुत अच्छा व्यापार है। चौथा जो व्यापार है वह है सब्जी का व्यापार। हाँ दोस्तों, हाँ, सब्जी का व्यापार भी एक ऐसा व्यापार है जिससे आप बहुत अच्छा पैसा कमा जाए, कमाया जा सकता है, क्योंकि डेली के सब्जी से आप हजार दो हजार रुपये कमा सकते हो, क्योंकि हर के आज के समय पे और सब्जी हर।